Hello friends, welcome to my channel Radhe Radhe. Laddu Gopal ji के लिए आज हम इस प्यारी सी ड्रेस को बनाना सीखेंगे। और फ्रेंड्स देखिए, देखने में काफ़ी सुंदर है। और हमने ये जीरो नंबर Laddu Gopal Ji के लिए बनाई है, अपने छोटे से Laddu Gopal Ji के लिए। तो चलिए फ्रेंड, ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। ड्रेस बनाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, ड्रेस बनाने के लिए चोली हमने बना ली है और हम ये छोटे से Laddu Gopal Ji के लिए बनाएंगे, अपने जीरो नंबर Laddu Gopal Ji के लिए उनके लिए चोली बना ली है। और चोली का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हम कैसे बनाएंगे इसको। अब हमें घेरा बनाना है। घेरा हम दूसरे कलर से शुरू करेंगे। देखिए घेरा बनाने के लिए हमें यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे थ्री चैन बनाएंगे और देखिए इसी चैन में से हमें डबल क्रोशिया बनाना है। वन टू थ्री फोर और देखिए फाइव, फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए हमें वन चैन को स्किप करना है और फिर नेक्स्ट चैन में से बनाना है इस तरीके से। ऐसे ही हमें जॉइंट कर लेना है इसको। फिर हमें यहाँ पे फिर से फाइव डबल क्रोशिया बनाना है ऐसे। वन टू थ्री फोर और देखिए फाइव। फिर वन चैन को स्किप करेंगे, इसको नेक्स्ट में से बनाएंगे ऐसे। पहले एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे, फिर फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे। वन टू थ्री फोर फाइव। फिर एक चैन को स्किप करके नेक्स्ट में से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे। देखिए इसी तरीके से हमें पूरे राउंड में कंप्लीट कर लेना है। देखिए फ्रेंड्स, ये रो हमने कंप्लीट कर लिया है और देखिए जहाँ से हमने इसको शुरू किया था वहीं से हम इसको ऐसे जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से। अब देखिए यहाँ से हमें नेक्स्ट कलर लगाना है ऐसे। देखिए जहाँ पे हमने वन वन चैन को स्किप किया है उस चैन में से हमें यहाँ पे इस तरीके से इसको जॉइंट कर लेना है इस तरीके से खींचते हुए। अब देखिए इसी चैन में से हमें फाइव डबल क्रोशिया बनाना है।
ऐसे। वन टू थ्री फोर और देखिए फाइव, ऐसे। इस तरीके से फाइव डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर देखिए यहाँ पे हमें इस तरीके से जो हमारा यहाँ पे ये देखिए ऐसे इसको हमें इस तरीके से देखिए ऐसे निकालना है। इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे। फिर हमें यहाँ पे भी फाइव डबल क्रोशिया बना लेना है। वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरीके से फिर धागे को इतना करेंगे। और देखिए फिर से हमें यहाँ पे जो हमने one one chain one one chain को स्किप किया है उसी में से बनाएंगे इस तरीके से जॉइंट करते हुए। फिर यहाँ पे भी हमें फाइव डबल क्रोशिया बनाना है। वन टू थ्री फोर और देखिए फाइव, ऐसे। देखिए इस तरीके से बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स फाइव डबल क्रोशिया बनाने के बाद हमें यहाँ पे जो हमारी ये one two three four five double crochet है, हमारा जो सेंटर का है उसके ऊपर से इस तरीके से इसको जॉइंट कर लेना है। फिर हम देखें नेक्स्ट में जहाँ पे हमारी ये चैन है इसमें से इस तरीके से बनाएंगे। वन टू थ्री फोर और देखिए फाइव। अब देखिए फिर से हमें यहाँ पे सेंटर के डबल क्रोशिया के ऊपर जो चैन है उसमें से इसको जॉइंट करना है इस तरीके से। फिर नेक्स्ट में जाएंगे, देखिए इधर से जहाँ पे हमने एक एक चैन को स्किप किया है वहीं से बनाएंगे। वन टू थ्री फोर फाइव। फिर देखिए यहाँ से सेंटर में से जॉइंट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से बनाते हुए हम इस रो को कंप्लीट कर लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, अब हमें इसको यहाँ से इसके सेंटर में से जॉइंट कर लेना है और देखिए फिर हमें इसको यहाँ से ऐसे जॉइंट कर लेना है। अब देखिए अब हम नेक्स्ट बनाएंगे ऐसे टू थ्री थ्री चैन बनाएंगे और इसी चैन में से एक बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर नेक्स्ट में से भी वन टू, नेक्स्ट में से थ्री। हर तीसरी चैन पे हमें दो बार डबल क्रोशिया बनाना है और सभी चैन में से वन वन टाइम्स बनाना है। देखिए वन टू और देखिए थ्री। यहाँ पे तीसरी चैन में से एक बार होट बना लेंगे। हर तीसरी चैन पे दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये रो हमने कंप्लीट कर लिया है और हम इसको यहाँ से जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से। अब देखिए अब हम ग्रीन कलर से बनाएंगे और ग्रीन कलर को यहाँ से जॉइंट कर लेंगे ऐसे। देखिए वन टू थ्री, ऐसे थ्री चैन बनाएंगे और देखिए थ्री चैन बनाने के बाद हमें इसी चैन में से थ्री की चैन को काउंट करेंगे, one two three, three double crochet बना लिया। अब देखिए वन और टू, टू चैन बनाएंगे, फिर इसी में से थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू थ्री। देखिए इस तरीके से। फिर हमें क्या करना है, वन और टू, टू चैन को स्किप करना है, थर्ड चैन में से थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू थ्री और फिर वन और टू, टू चैन बनाएंगे, फिर इसी में से थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू और देखिए थ्री, फिर वन और टू चैन को स्किप करेंगे, थर्ड में से फिर से ऐसे ही बनाएंगे, वन टू थ्री, फिर वन और टू, टू चैन बनाएंगे, फिर इसी चैन में से थ्री डबल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू थ्री। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये रो हमने कंप्लीट कर लिया है और देखिए अब हम इसको यहाँ से जॉइंट कर लेंगे, इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे। अब देखिए अब हमें एक स्लिप स्टिच से इसके सेंटर में आ जाना है जहाँ पे हमने ये टू टू चैन बनाई है। देखिए यहाँ से हम इस कलर को ऐड करेंगे। अब देखिए अब हमें देखिए हमने यहाँ पे इसको जॉइंट कर लिया है और देखिए अब हम यहाँ पे डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे, वन टू थ्री four, five, ऐसे फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर देखिए यहाँ से इस होल में से हमें इसको जॉइंट करना है इस तरीके से। फिर देखिए यहाँ से फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे ऐसे, वन टू थ्री फोर फाइव। फिर यहाँ पे इसमें से हमें इसको जॉइंट कर लेना है, देखिए इस तरीके से। फिर यहाँ से बनाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसे फाइव डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ से हम जॉइंट कर लेंगे इस तरीके से। फिर नेक्स्ट में से जहाँ पे हमने टू टू चैन बनाई है इनके सेंटर में, वहाँ से हमें फाइव फाइव डबल क्रोशिया बनाना है। टू थ्री फोर फाइव। फिर देखिए यहाँ से जॉइंट कर लेंगे। फिर इस होल में से जाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से बनाते हुए हम इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये रो कंप्लीट कर लिया है हमने और देखिए यहाँ पे आ गए हम, इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे। और देखिए अब हमें इसको यहाँ से भी एक सिंगल क्रोशिया से इस तरीके से जॉइंट कर लेना है। धागे को हम यहीं पे कट कर देंगे और ग्रीन कलर के धागे को भी हमने यहाँ पे कट कर दिया था। देखिए फ्रेंड्स, हमारे छोटे से Laddu Gopal Ji के लिए प्यारी सी ड्रेस बन के रेडी हो गई। और फ्रेंड्स, बनाना कितना आसान है और देखने में काफ़ी सुंदर लगती है। आप इसे इस तरफ से भी पहना सकते हो और देखिए इस तरफ से भी, दोनों तरफ से काफ़ी सुंदर लगेगी और बहुत ही जल्दी से बन के तैयार हो जाती है। Thank you.